दोस्तों नमस्कार दोस्तों, आपके YouTube channel M97 Study में आपका फिर से स्वागत है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, बेसब्री से इंतजार करने वाले स्टूडेंट के लिए बेहद ही खुशखबरी भरा न्यूज सुना देना चाहते हैं दोस्तों। आपको यहाँ पे ये जो लोगो दिख रहा होगा ये previous year question है दोस्तों। हम आप सभी के बीच टेस्ट ले रहे हैं, Test 5 है। तो दोस्तों आइए टेस्ट लगाते हैं फटाफट। उससे पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। जी हाँ दोस्तों, उससे पहले आप सभी को बता दें कि ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने दोस्तों को इन्फॉर्म कर दें ये, क्योंकि ये जो previous year question जो पूछा गया था एग्जाम में वही क्वेश्चन हम आप सभी के बीच लेकर के आए हैं। साथ ही साथ जिन भी स्टूडेंट को पीडीएफ चाहिए आपको इस चैनल पर बने रहना होगा और मेरा इंस्टाग्राम आईडी के माध्यम से टोटल पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे ऑल सब्जेक्ट के माध्यम से, जिससे आपका paramedical एग्जाम का कोई भी क्वेश्चन हो नहीं छूट सके। तो आइए दोस्तों क्वेश्चन को पढ़ते हैं, लेकिन वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें। जी हाँ दोस्तों, आप सभी यहाँ पे देख पा रहे हैं ये जो सेट लेकर के आए हैं ए। तो दोस्तों आप सभी को बता दें इसमें टोटल 150 क्वेश्चन है। जी हाँ दोस्तों, जिसमें से 50 मैथ का है, 50 केमिस्ट्री का है और 50 फिजिक्स का है। तो आप सभी को बता दें कि इस सेट के माध्यम से हम आप सभी का टेस्ट लेने वाले हैं फिजिक्स का। किसका दोस्तों? फिजिक्स का टेस्ट लेने वाले हैं। उसके बाद आपका केमिस्ट्री का होगा, उसके बाद मैथ का होगा। तो आइए दोस्तों क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और एक बात बता देना चाहते हैं दोस्तों, हम शॉर्ट में वीडियो बनाना चाहते हैं। अगर शॉर्ट में वीडियो नहीं हम बनाते हैं तो आप सभी को बोरिंग लगने लगेगा, इसीलिए हम चाहते हैं कि वीडियो को जो टॉपिक वाइज है उसके आधार पर हम लेकर के आप सभी का टेस्ट लें और साथ ही साथ अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें। तो दोस्तों आइए क्वेश्चन की बढ़ते हैं, लेकिन वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं फिजिक्स का क्वेश्चन है आपका 101 नंबर में बताया गया पहला क्वेश्चन है, एक समतल दर्पण द्वारा निर्मित छवि हमेशा ऐसी होती है। चलिए दोस्तों आपका टेस्ट स्टार्ट हो चुका है। पहला क्वेश्चन है, एक समतल दर्पण द्वारा निर्मित छवि हमेशा ऐसी होती है। दोस्तों आप सभी को बता दें मात्र 30 सेकेंड हम आप सभी को देंगे एक क्वेश्चन पे। अगर 30 सेकंड में अगर आपका जवाब आता है तो सही है, नहीं तो हम आंसर दे देंगे। जी हाँ दोस्तों, प्रश्न है, एक समतल दर्पण द्वारा निर्मित छवि हमेशा ऐसी होती है। इसका राइट आंसर क्या होगा? फटाफट आंसर देते चले दोस्तों, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और यही जो है क्वेश्चन का आपको पीडीएफ अगर चाहिए तो आपको इंस्टाग्राम आईडी का फॉलो करना होगा, तभी आपको पीडीएफ मिल पाएगा। जी हाँ दोस्तों, सारा क्वेश्चन हम आप सभी के बीच दे देंगे ऑल सब्जेक्ट का, all subject PDF A to Z हम कंप्लीट कर देंगे आपका paramedical एंट्रेंस एग्जाम 2020 के लिए। उसके लिए चैनल पे बने रहना होगा। जी हाँ दोस्तों, प्रश्न है, एक समतल दर्पण द्वारा निर्मित छवि हमेशा ऐसी होती है। इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? फटाफट आंसर देते चले। इसका राइट आंसर आभासी और खड़ा। क्या हो जाएगा दोस्तों? आभासी और खड़ा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दूसरा नंबर प्रश्न है दोस्तों, एक गोलाकार दर्पण की वक्रता केंद्र और ध्रुव से होकर गुजरने वाली काल्पनिक रेखा है।
प्रश्न कह रहा है, एक गोलाकार दर्पण की वक्रता केंद्र और ध्रुव से होकर गुजरने वाली काल्पनिक रेखा है। ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, फटाफट आंसर देते चले। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों को, क्योंकि आप सभी को बता दें कि अब ऐसा ही आपका पीडीएफ के साथ टेस्ट लिया जाएगा और पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जिससे आपका कंसेप्ट भी क्लियर हो और तैयारी के लिए मजबूत हो जाए, एग्जाम आसानी पूर्वक निकाल सके। क्वेश्चन है दोस्तों, एक गोलाकार दर्पण की वक्रता केंद्र और ध्रुव से होकर गुजरने वाली काल्पनिक रेखा है। इसका राइट आंसर क्या होगा? मात्र तीस सेकेंड है दोस्तों आप सभी के पास, फटाफट आंसर देते चले। इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रधान धुरी। क्या हो जाएगा दोस्तों? प्रधान धुरी। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। 103 नंबर प्रश्न है, अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद प्रमुख अक्ष से समांतर एक किरण से होकर गुजरती है। किससे होकर गुजरती है दोस्तों? अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद प्रमुख अक्ष के समांतर एक किरण से होकर गुजरती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों प्रधान केंद्र बिंदु। क्या हो जाएगा दोस्तों? प्रधान केंद्र बिंदु। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं। 104 नंबर प्रश्न है, जब एक वस्तु को अनंतता में रखा जाता है तो उसके उत्तल दर्पण द्वारा निर्मित छवि का आकार होता है। निर्मित छवि का आकार होता है कैसा होता है दोस्तों? फटाफट आंसर देते चले। 30 सेकेंड है आपके पास टाइम। दोस्तों आप सभी को बता दें कि जिन भी स्टूडेंट को चाहिए कि ये जो आप टेस्ट ले रहे हैं सर, इसका हमें पीडीएफ चाहिए, तो आपको इस चैनल पर बने रहना होगा। जैसा ही हम इंस्टाग्राम आईडी हम डालेंगे यूट्यूब पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जाकर के आप डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल हम अभी पीडीएफ नहीं डालने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, चाहते हैं तो आपको चैनल पे बने रहना होगा और ऑल सब्जेक्ट का पीडीएफ हम प्रोवाइड कर देंगे। सेम here question. जी हाँ दोस्तों, प्रश्न है 104 नंबर, जब एक वस्तु को अनंतता में रखा जाता है तो उत्तल दर्पण द्वारा निर्मित छवि का आकार होता है। कैसा होता है दोस्तों? इसका राइट राइट आंसर हो जाएगा बिंदु का आकार। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपका 105 नंबर प्रश्न है, दंत चिकित्सक द्वारा रोगियों के दांतों की बड़ी छवियों को देखने के लिए उपयोग किए जाने वाला दर्पण का प्रकार है। जी हाँ दोस्तों, जो डॉक्टर वगैरह यूज करता है दांत के अंदर के भाग को देखने के लिए, कौन सा दर्पण का प्रयोग किया जाता है दोस्तों? फटाफट आंसर देते चले। ये सिर्फ इतना लंबा लिखा गया दोस्तों, ये सब ऑलरेडी क्वेश्चन हम रिवाइज करा चुके हैं। आंसर देते चले।
इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका नतोदर। क्या हो जाएगा दोस्तों? नतोदर। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसको इंग्लिश में हम सब कहते हैं कनकेव मिरर। चलिए आगे देख लेते हैं। 106 नंबर प्रश्न है, दिए गए माध्यम युग्म के लिए अपवर्तन कोण के जया से आपतन कोण के जया का अनुपात स्थिर है, इस सिद्धांत को कहा जाता है। इस सिद्धांत को कहा जाता है। फटाफट आंसर देते चले दोस्तों, साथ ही साथ अपने दोस्तों को ये वीडियो शेयर करते चले, इससे बेहतर आपको कहीं नहीं मिलने वाला दोस्तों। फटाफट आंसर देते चले और वीडियो को लाइक करते चले। जी हाँ दोस्तों, प्रश्न है, दिए गए माध्यम युग्म के लिए अपवर्तन कोण के जया से आपतन कोण के जया का अनुपात स्थिर है, इस सिद्धांत को कहा जाता है। इस सिद्धांत को क्या कहा जाता है दोस्तों? फटाफट आंसर देते चले। इसका राइट आंसर हो जाएगा स्नेल का सिद्धांत नियम। स्नेल का सिद्धांत नियम, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, स्नेल्स लॉ। चलिए आगे देख लेते हैं। 107 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका अपवर्तनांक सबसे बड़ा है? निम्नलिखित बोला गया दोस्तों, घबराने की कोई बात नहीं है, सिर्फ ऑप्शन से मतलब रखना है। निम्नलिखित जब भी बोला जाए, निम्नलिखित अथवा निम्न, तो आपको सिर्फ ऑप्शन से मतलब रखना है। अपवर्तनांक सबसे बड़ा है किसका है दोस्तों? फटाफट आंसर देते चले। चलिए दोस्तों फटाफट आंसर, थर्टी सेकेंड टाइम है आपके पास, क्योंकि अब रेगुलर टेस्ट लेने वाले हैं हम आप सभी के बीच। आपका एग्जाम भी डेट नज़दीक आ गया है, तो हम चाहते हैं कि बस ऐसा ही आपका टेस्ट प्रोवाइड करते रहें और आपका जो अंदर का कैपेसिटी है वो जांच करते रहें। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ पढ़ने वाले स्टूडेंट देख सकते हैं, चाहते हैं वो paramedical एंट्रेंस एग्जाम निकाले तो वो वीडियो को अंत तक बने रहना होगा दोस्तों। 107 नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से किसका अपवर्तनांक सबसे बड़ा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका राइट आंसर हीरा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हीरा, जिसको इंग्लिश में कहते हैं डायमंड। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं। 108 नंबर प्रश्न है, एक गोलाकार लेंस की वृत्ताकार रूपरेखा से प्रभावी व्यास को कहा जाता है। प्रश्न है दोस्तों, एक गोलाकार लेंस की वृत्ताकार रूपरेखा के प्रभावी व्यास को कहा जाता है। प्रभावी व्यास को क्या कहा जाता है? फटाफट आंसर देते चले दोस्तों। आपके अंदर अगर डाउट चल रहा है कि सर ये पीडीएफ हमको चाहिए तो पीडीएफ भी मिलेगा दोस्तों। इंतजार करते रहिए और इस चैनल पे भरोसा करते रहिए, और उसके लिए आपको चैनल पे बने रहना होगा, तभी जाकर के आपको पीडीएफ मिलने वाला है। फिलहाल अभी पीडीएफ नहीं प्रोवाइड करेंगे। जी हाँ दोस्तों, पीडीएफ चाहिए तो आपको चैनल पे बने रहना होगा, साथ ही साथ आपको टेस्ट में भाग लेना पड़ेगा।
क्वेश्चन है, एक गोलाकार लेंस की वृत्ताकार रूपरेखा के प्रभावी व्यास को कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? फटाफट आंसर, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों छिद्र कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, छिद्र कहा जाता है। चलिए आगे देख लेते हैं। 109 नंबर प्रश्न है, समतल दर्पण की फोकल लंबाई होती है। समतल दर्पण की फोकल लंबाई होती है, the focal length of a plane mirror. फटाफट आंसर दोस्तों, चले फटाफट आंसर, मात्र 30 सेकेंड आपके पास हम टाइम देंगे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, संध्या शर्मा बोल रही थी कि सर आप हमें टाइम नहीं देते हैं। लो टाइम लो, इतना टाइम नहीं लो जिससे आप आंसर नहीं दे सकें। जी हाँ दोस्तों, फटाफट आंसर। समतल दर्पण की फोकल लंबाई होती है, the play the focal length of a plane mirror. चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका, इसका राइट आंसर अनंता, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा अनंता। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं। आपका 110 नंबर प्रश्न है, यानी कि 10 नंबर प्रश्न है दोस्तों, लेंस की शक्ति की एसआई इकाई है। लेंस की शक्ति की एसआई इकाई है, SI unit of power of a lens is. क्या होगा दोस्तों? फटाफट। कृति सहाय कमेंट कर रहे थे कि सर इंग्लिश में क्वेश्चन प्रोवाइड कीजिए, तो देखिए कृति सहाय आप, आप देख रहे होंगे तो आप यहाँ पे देख ही रहे होंगे कि इंग्लिश में भी क्वेश्चन आप सभी के बीच लेकर के आ गए हैं। टेस्ट देने में आपको भी मज़ा आ रहा होगा। वीडियो को लाइक करते चले और दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये पीडीएफ चाहिए तो आपको इस चैनल पे बने रहना होगा। प्रश्न है दोस्तों, लेंस की शक्ति की एसआई इकाई है। फटाफट आंसर दोस्तों, 30 सेकंड मात्र टाइम है दोस्तों। इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? लेंस की शक्ति की एसआई इकाई है, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका डिऑप्टर। क्या हो जाएगा दोस्तों? डिऑप्टर। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा डिऑप्टर। चलिए आगे देख लेते हैं। ग्यारह नंबर प्रश्न यानी कि एक सौ ग्यारह नंबर प्रश्न है दोस्तों, आंख का असिप है यानी कि नेत्र पटल जिसको कहते हैं, क्या है? आंख का असिप है, नेत्र पटल जिसको हम सब कहते हैं दोस्तों। इसका राइट आंसर क्या होगा? फटाफट आंसर देते चले। Retina of the eyes is a, क्या होगा दोस्तों? फटाफट आंसर देते चले। जी हाँ दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या होगा?
आँख का अक्षिपट है। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों प्रकाश का संवेदन पटल। क्या हो जाएगा दोस्तों? प्रकाश का संवेदन पटल। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। 112 नंबर प्रश्न है, आँख के लेंस की फोकल लंबाई को समायोजित करके विभिन्न दूरी की वस्तुओं पर मानव आँख केंद्रित कर सकती है, इसे कहते हैं। क्वेश्चन को ध्यान से देखिए दोस्तों और आंसर को आराम से दें, घबराने की कोई बात नहीं, हम वीडियो को बढ़ा नहीं रहे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, और कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं कि लाइव हम ले सकते हैं क्लास अथवा नहीं। अगर चाहते हैं कि लाइव हम क्लास ले तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, 112 नंबर प्रश्न है, आँख के लेंस की फोकल लंबाई को समायोजित करके विभिन्न दूरी की वस्तुओं पर मानव आँख केंद्रित कर सकती है, इसे कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? फटाफट दोस्तों आंसर देते चले। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, हम दे देंगे, आपके पास टाइम है दोस्तों। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर कहते हैं सुविधा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है सुविधा। चलिए आगे देख लेते हैं। 113 नंबर प्रश्न है, आँख के लेंस की फोकल लंबाई में परिवर्तन किसके क्रिया के कारण होता है? आँख के लेंस की फोकल लंबाई में परिवर्तन किसके क्रिया के कारण होता है? किसके क्रिया के कारण होता है दोस्तों? फटाफट आंसर देते चले। दोस्तों आप सभी को बता दें कि इसमें हम आंसर बताते चल रहे हैं, टाइम लेते हैं लेकिन आंसर बता रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो हम प्रोवाइड करेंगे तो सिर्फ क्वेश्चन दे देंगे, आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तभी पता चलेगा कि आपके अंदर कितना टैलेंट है, आप कितना पढ़ाई पे ध्यान देते हैं paramedical एग्जाम को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, आँख के लेंस की फोकल लंबाई में परिवर्तन किसके क्रिया के कारण होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सिलियरी मांसपेशियां। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सिलियरी मसल्स, सिलियरी मांसपेशियां। चलिए आगे देख लेते हैं। 114 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है, उम्र बढ़ने के साथ साथ आँख के सुविधा की शक्ति कम हो जाती है, इस स्थिति को कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, उम्र बढ़ने के साथ आँख के सुविधा की शक्ति कम हो जाती है, इस स्थिति को कहा जाता है। इस स्थिति को क्या कहा जाता है? फटाफट आंसर देते चलें, टाइम दे रहे हैं दोस्तों, घबराने की कोई बात नहीं है। इसीलिए तो बोल रहे हैं दोस्तों, हम चाहते हैं कि वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करें, आपको एक सेट में इतना टाइम दे दें जिससे आप टेस्ट लगाने में आपको मज़ा आए। जी हाँ दोस्तों, उम्र बढ़ने के साथ आँख के सुविधा की शक्ति कम हो जाती है, इस स्थिति को कहा जाता है। इस स्थिति को क्या कहा जाता है दोस्तों? फटाफट आंसर देते चले।
इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका जरा दूरदृष्टि दोष। क्या हो जाएगा दोस्तों? जरा दूरदृष्टि दोष, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। 115 नंबर प्रश्न है दोस्तों, जब सफेद प्रकाश का प्रकीर्णन होता है तब निम्न में से कौन रंग सबसे ज्यादा झुकता है? कौन रंग सबसे ज्यादा झुकता है? गौर से सुनिएगा दोस्तों प्रश्न, जब सफेद प्रकाश का प्रकीर्णन होता है तब निम्न में से कौन रंग सबसे ज्यादा झुकता है? कौन रंग सबसे ज्यादा झुकता है? फटाफट दोस्तों, इंडिगो, रेड, ऑरेंज, येलो, फटाफट। जब सफेद प्रकाश का प्रकीर्णन होता है तब निम्न में से कौन रंग सबसे ज़्यादा झुकता है? फटाफट आंसर देते चले दोस्तों, घबराने की कोई बात नहीं है, आप आराम से घर में बैठ करके टेस्ट लगा सकते हैं। वैसे भी घर से निकलना बाहर मना ही है। जी हाँ दोस्तों, फटाफट आंसर देते चले। मज़ा आ रहा है तो वीडियो को लाइक करते चले दोस्तों। अगर चाहते कि ऐसा ही टेस्ट लगातार लें तो उसके लिए तो चैनल पे बने रहना होगा और ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ इकट्ठा करना होगा। जी हाँ दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या होगा? जब सफ़ेद प्रकाश का प्रकीर्णन होता है तब निम्न में से कौन सा रंग सबसे ज़्यादा झुकता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों नीला। यहाँ नील लिखा गया दोस्तों, उससे कोई दिक्कत नहीं, यहाँ नीला हो जाएगा, यानी कि indigo. Right answer option number A हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। 116 नंबर प्रश्न है, तारे की टिमटिमाहट का कारण है। तारे की टिमटिमाहट का कारण है, क्या कारण है दोस्तों? 116 नंबर प्रश्न कह रहा है तारे की टिमटिमाहट का कारण है। फटाफट आंसर देते चले दोस्तों, घबराने की कोई बात नहीं दोस्तों, आराम से घर में बैठ करके टेस्ट लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, पीडीएफ भी आप सभी को मिल जाएगा। तारे की टिमटिमाहट का कारण है, क्या कारण है दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा वायुमंडलीय अपवर्तन। क्या हो जाएगा? वायुमंडलीय अपवर्तन। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, वायुमंडलीय अपवर्तन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 117 नंबर प्रश्न का रहा है आपका, कोलाइड कणों को द्वारा प्रकाश का विकिरण है। कोलाइड कणों द्वारा प्रकाश का विकिरण है। फटाफट आंसर देते चले दोस्तों। प्रश्न, कोलाइड कणों द्वारा प्रकाश का विकिरण है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी के बीच हम टाइम देते आ रहे हैं 25 से 30 सेकेंड, इससे ज़्यादा हम नहीं दे पाएंगे दोस्तों। कोलाइड कणों द्वारा प्रकाश का विकिरण है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों?
चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका थैंडल प्रभाव। क्या हो जाएगा? थैंडल प्रभाव। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, थैंडल प्रभाव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 118 नंबर प्रश्न कर रहा है, आकाश का नीला रंग और सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूरज के लाल रंग का कारण होता है। सूरज के लाल रंग का कारण होता है, यानी कि प्रश्न कर रहा दोस्तों, आकाश का नीला रंग और सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूरज के लाल रंग का कारण होता है। क्या कारण होता है दोस्तों? फटाफट आंसर देते चले। जी हाँ दोस्तों, सिलेबस को और हार्ड करेंगे जिससे आपका पूरी तरह से कंप्लीट हो जा सके paramedical एग्जाम एंट्रेंस 2020 के लिए। आप आसानी से एग्जाम निकालिए और एडमिशन कराइए। जी हाँ दोस्तों, आकाश का नीला रंग और सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूरज के लाल रंग का कारण होता है। क्या कारण होता है दोस्तों? फटाफट आंसर देते चले। इसका राइट आंसर जाएगा प्रकाश का विकिरण। क्या जाएगा? प्रकाश का विकिरण। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। 119 नंबर प्रश्न कर रहा है दोस्तों, एक एम्पियर विद्युत धारा है। एक एम्पियर विद्युत धारा है। चलिए दोस्तों फटाफट आंसर देते चलें। 119 नंबर प्रश्न बोला जा रहा है, एक एम्पियर विद्युत धारा है। एक एम्पियर विद्युत धारा है। फटाफट आंसर देते चलें। आपके पास मात्र 25 से 30 सेकंड है, इससे ज़्यादा टाइम देने वाले नहीं है दोस्तों। और दोस्तों अगर आपके मन में चल रहा होगा कि सर हमें ये पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ भी मिल जाएगा, घबराने की कोई बात नहीं है। उसके लिए आपको चैनल पे बने रहना होगा, सारा पीडीएफ हम आप सभी को दे देंगे। जी हाँ दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या होगा? एक एम्पियर विद्युत धारा है। इसका राइट आंसर हो जाएगा एक कूलम बाई एक सेकेंड। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, one coulomb by one second. चलिए आगे देख लेते हैं। 120 नंबर प्रश्न कर रहा है दोस्तों, दो बिंदुओं के बीच के विभवांतर के बराबर है। दो बिंदुओं के बीच के विभवांतर के बराबर है। क्या दोस्तों? फटाफट आंसर देते चले कमेंट बॉक्स में। दो बिंदुओं के बीच के विभवांतर के बराबर है, इसका राइट आंसर क्या होगा? फटाफट दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, किया गया कार्य बटा प्रभार, यानी कि वर्क डन बाई चार्ज, किया गया कार्य बटा प्रभार। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका एक सौ इक्कीस नंबर प्रश्न है, विभवांतर की एसआई इकाई है।
विभवांतर की एसआई इकाई है। फटाफट आंसर देते चले दोस्तों। 121 नंबर प्रश्न है दोस्तों। वीडियो थोड़ा लंबा जा रहा है, लेकिन हम चाहते हैं कि आपको एक वीडियो ने, दो वीडियो ने, तीन वीडियो में, चार चार वीडियो में करके टोटल क्वेश्चन हम प्रोवाइड कर दें। जी हाँ दोस्तों, वीडियो ज़्यादा लंबा होने से आप सभी के मन में जो होता है बोरिंग पैदा होने लगता है, तो हम चाहते हैं बोरिंग ना हो, इसलिए शॉर्ट वीडियो बनाए, कंसेप्ट क्लियर हो, थोड़ा एंजॉय करके पढ़े दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, एक सौ इक्कीस नंबर प्रश्न है, विभवांतर की एसआई इकाई है। विभवांतर की एसआई इकाई है क्या है दोस्तों? वोल्ट है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, वोल्ट। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। 122 नंबर प्रश्न है, एक ओम के बराबर है। एक ओम के बराबर है। फटाफट आंसर देते चले दोस्तों। एक ओम के बराबर है। दोस्तों आप सभी को बता देना चाहते हैं ये टोटल फिजिक्स का क्वेश्चन है, इसमें सिर्फ हम फिजिक्स का क्वेश्चन बता रहे हैं दोस्तों। एक ओम के बराबर है, आपका केमिस्ट्री भी क्लियर करेंगे, मैथ भी क्लियर करेंगे और आपका जो फिजिक्स तो चल ही रहा है। All subject complete, PDF with दे देंगे। तो एक सौ बाईस नंबर प्रश्न, एक ओम के बराबर है, इसका राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों एक वोल्ट बाई एक एम्पियर। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, एक वोल्ट बाई एक एम्पियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। एक सौ तेईस नंबर प्रश्न है, एक सौ तेईस नंबर प्रश्न है दोस्तों, यदि धातु के तार की लंबाई दोगुनी कर दी जाए तो तार का प्रतिरोध, यदि धातु के तार की लंबाई दोगुनी कर दी जाए तो तार का प्रतिरोध, तार का प्रतिरोध क्या होगा? फटाफट आंसर देते चले दोस्तों। सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन को ध्यान से देखें और आंसर को दें। यदि धातु के तार की लंबाई दोगुनी कर दी जाए तो तार का प्रतिरोध है, तो तार का प्रतिरोध क्या होगा? ऑप्शन आपके सामने, फटाफट आंसर देते चले। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका दोगुना होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर दोगुना होता है। चलिए 124 नंबर प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। प्रतिरोधकता की एसआई इकाई है, प्रतिरोधकता की एसआई इकाई है। फटाफट आंसर दोस्तों। प्रतिरोधकता की एसआई इकाई है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को तोड़ के बताते हैं, प्रतिरोधकता बोला जाए यानी कि प्रति को रोक दो, यानी कि जो करंट फ्लो हो रहा है उसको रोक दो। तो, तो आप सभी जान रहे हैं दोस्तों, ये जो सिंबल दिया हुआ है ये ओम है, ये किस चीज़ का संकेत है? तो प्रतिरोधकता का। लेकिन एसआई इकाई बोला गया तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, ohm metre. Option number A इसका राइट आंसर होगा ओम मीटर। चलिए आगे देख लेते हैं।
125 नंबर प्रश्न कर रहा है दोस्तों, जब प्रतिरोधकों को श्रृंखला में जोड़ा जाता है तब, जब प्रतिरोधकों को श्रृंखला में जोड़ा जाता है तब, तब क्या होता है दोस्तों? फटाफट आंसर देते चलें। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि ये जो क्वेश्चन है ये लास्ट कर देंगे, क्योंकि हम आप सभी को बता दें कि 25 क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा टाइम लग गया दोस्तों। आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि हम आपका टेस्ट कैसे लें, लाइव लें जैसे ले रहे हैं वैसे लें, या फिर हम पीडीएफ, पीडीएफ तो आपको देंगे, देंगे ही दें, लेकिन आपको टेस्ट लगाना होगा दोस्तों, उसके लिए चैनल पे बने रहना होगा। ऑल सब्जेक्ट का पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, 125 नंबर का प्रश्न फटाफट आंसर देते चलें। दोस्तों आप सभी को बता दें इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रत्येक प्रतिरोध की विद्युत धारा परिपथ के विद्युत धारा के समान होती है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। दोस्तों आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद का जो टेस्ट लिया जाएगा 126 नंबर क्वेश्चन से आपका डायरेक्ट डेढ़ सौ नंबर क्वेश्चन कंप्लीट कर देंगे। यानी कि नेक्स्ट वीडियो जो मेरा प्रोवाइड होगा उसमें भी आपका ये फिजिक्स का जो 50 क्वेश्चन था इस सेट के माध्यम से, जिसमें से हम 25 क्वेश्चन इसमें बता चुके हैं और 25 क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करेंगे। उसके लिए चैनल पर बने रहना होगा। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू दोस्तों।